हेई गाइज वेलकम ऑन दुस चानल वेफस अफ होमियोपथी आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप से कुछ पिक्यूलियर सिम्टम्स और उनके रामडी के बारे में बात कने वाली हूं सो आज की वीडियो बहुत ही इंटरस्टिंग है तो इस वीडियो को अपने वाट्सअप ग्रूप और अपने फीस्बूप पे जरूर शेयर कीजेगा तो लेट्स टुदेश वीडियो फर्स्ट सिम्टम्स दाट ओल्वेश वाशिंग हर और हिस हैंड मतलब कि कोई पेशेंट जिसमें हम यह चीज ऑब्सर्फ करें या फिर वह में खुद बताई या फिर हो सकता है कि उसके साथ बे जो भी परसन आया हो वह हमें चीज बताए कि इसकी आदत है कि बार बार अपने हाथ दूलता रहता है तो इससे हमें मैडिसन डिफरेंशियेट करने में बहुत हेल्प जसकी एकथ मिल जाएगे तो कौनसी मरीस में ऐसा होता है सिप्फिलिनम का जो पेशेंट होता है वह अपने हाथ बार-बार धूलता रहता है कि फिंगर जर्क वन रायिटीं मतलब कि जसे त tarp earning कोई लिख रहा होगा पेशेंट जो भी पेशेंट है वो लिखना लिखेगा तो उसका हाथ चर्क करता है ऐसा होता है सल्फियूरिक एसड में थर्ड इस स्वेट डे एन नाइट एस सून एज वन स्लीप और इवन ख्लोजिंग द आईज मतलब कि यह पेशेंट जैसे ही सो रहा है तब उसको बहुत पसीना आता है चाहें वो दिन में सो या फिर रात में और जैसे ही वो पनी आखें बंद करेगा जैसे कि बस उसने आखे close ही की है और उसको पसीनाय लगता है, ऐसा होता है, कोनियम मैक में, उसके बाद है, phos often cures lustfulness when hyosymus fail, जब hyosymus fail हो जाती है, तो हो फोस्पोरस मेडिसन देते हैं, lustfulness के लिए, उसके बाद next time, speaks each word louder, मतलब कि जो भी patient है, वो क्या करेगा, speak करेगा, हर ए इसा होता है हायो साइमस में after that last one is she is well one hour and very miserable the next a car a ghandi में वो वेला ठीक है एक में बहुत ज़दा miserable हो जाती तो ऐसा होता है पल्स डिला में guys I hope you like this video if you like then please